Hi everyone, welcome to our YouTube channel Black Diamond. तो आज जो जो SECL के एग्जामिनेशन देने वाले हैं उन सबसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। SECL का एग्जामिनेशन 23 तारीख को होने वाला है, यानी कि 23 जनवरी को होने वाला है। इसका लिस्ट आ ही गया होगा और आप देख ही चुके होंगे, है ना। तो आज मैं डायरेक्टली क्वेश्चन पे आता हूँ। आज SECL के मॉक टेस्ट हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें 100 क्वेश्चन रहेंगे और 100 क्वेश्चन पूरे के पूरे आपके एग्जामिनेशन बेस्ड होंगे। यानी कि जिस तरीके से SECL में एग्जाम होगा, जिस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा, जितना नंबर का जो जो सब्जेक्ट जो जो पोर्शन पूछा जाएगा, उसी हिसाब से एक पूरा का पूरा मॉक टेस्ट एक तरह से कह सकते हैं आप, या ये आप मान के चलिए कि आप एग्जाम दे रहे हैं, ठीक है। तो डायरेक्टली पहले उस पर आते हैं, उसका लास्ट में कुछ सजेशन है मेरा, आप जो SECL के एग्जामिनेशन देने वाले हैं उनके लिए अगर आप सुनना चाहते हैं तो सजेशन देख सकते हैं, लास्ट में बताऊंगा, नहीं तो फिर डायरेक्टली आपका जो टॉपिक का काम का चीज़ है उसको देखिए, फिर स्किप कर दिए। आते हैं, चलिए सबसे पहले Coal India बैच को मैं ओपन करता हूँ अपने एप्लीकेशन में। उसके बाद मैं मॉक टेस्ट एक पूरा कोई भी कंप्लीट कर देता हूँ। चलिए मैं थ्री को मॉक टेस्ट थ्री को ले लेता हूँ और इसको मैं स्टार्ट करता हूँ। इसमें टेक्निकल नॉन टेक्निकल तो दोनों पोर्शन है, 100 क्वेश्चन है टोटल। चलिए एकदम ए टू जेड क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। थोड़ा सा टाइम कम है इसलिए एक एक को एक्सप्लेन करना भी संभव नहीं है, इसीलिए डायरेक्टली हम लोग क्वेश्चन बाय क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। चलिए सबसे पहले आते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पे। फर्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है, what is the total number of district in Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में टोटल नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट कितने हैं? 24, 33, 52 या 72। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी 52। इसका मतलब ये हुआ कि मध्य प्रदेश का जीके आपसे पूछा जाएगा। मध्य प्रदेश के बेसिक जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसके बारे में पूछा जा सकता है। मध्य प्रदेश में अभी रिसेंट क्या चेंजेस आए हैं, बड़े-बड़े अगर कोई योजनाएं लॉन्च की गई है उसके बारे में पूछा जा सकता है। यानी मध्य प्रदेश के करंट अफेयर में अगर आप बात करें तो जो हाईलाइटेड टॉपिक्स होते हैं, जो बाकी स्टेट में भी के भी न्यूज़पेपर में पब्लिश होते हैं, उस टाइप के कुछ करंट अफेयर पूछे जा सकते हैं। या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव, या फिर मध्य प्रदेश में कुछ फेमस है, कुछ टेम्पल है, है ना, कुछ नेशनल पार्क है, कोई रिवर्स है, तो उसके बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मतलब कुल मिलाकर के मध्य प्रदेश का कुछ बेसिक जनरल नॉलेज पूछा जा सकता है। इसका ज़्यादा डीप जानकारी आपको नहीं लेना है, बस ग्रुप डी लेवल का कुछ क्वेश्चन को रट लेना है, या S S C C H S L में जो क्वेश्चन पूछे गए थे मध्य प्रदेश से उसको अगर आप छाट के पढ़ सकते हैं तो वो आप पढ़ लीजिएगा, तो आपका काम चल जाएगा। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्योंकि रिपीटेड क्वेश्चन ही टीसीएस में देखा गया है कि इस क्वेश्चन का इसका उठा के उसमें डाल देता है, उसका उठा के इसमें डाल देता है। फॉर एग्जांपल मैं देता हूँ, सीजीएल के जो क्वेश्चन होते हैं उसको हूबहू सीएचएसएल में रिपीट कर दिया जाता है। सीएचएसएल के जो क्वेश्चन होते हैं उसको हूबहू एमटीएस में रिपीट कर दिया जाता है, क्योंकि ये लेता है आपका कौन, टीसीएस लेता है। इसके बाद अगर आप बात करेंगे तो मैनेजमेंट ट्रेनिंग में जो कुछ जीके पूछे जाते हैं वो मैनेजमेंट ट्रेनिंग के जीके हूबहू आपके जो NCL के एग्जामिनेशन पे थे या Coal India के एग्जामिनेशन में है उनमें रिपीट कर दिया जाता है, या फिर जो सीएचएसएल या एमटीएस में आए हुए क्वेश्चन है उसको हूबहू रिपीट कर दिया जाता है टीसीएस के द्वारा। तो ये भाई सब ये होते आया है। और टीसीएस में अगर क्वेश्चन एमटीएस सीएचएसएल का है तो वो बहुत पुराना क्वेश्चन रिपीट नहीं करता, इसी साल का या इससे पहले बार साल का वही वाला क्वेश्चन उठा के डाल देता है। चलिए खैर आते हैं आगे अगला क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, कुमार Gandharva award is related to which field in Madhya Pradesh. यानी अवार्ड से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये अवार्ड किससे संबंधित है, वो अवार्ड कौन जीता, ये अवार्ड रिसेंटली किसको दिया गया है। तो मध्य प्रदेश के जो फेमस अवार्ड्स है उसके बारे में भी आप पढ़ लीजिएगा, छत्तीसगढ़ के जो फेमस अवार्ड है उसके बारे में पढ़ लीजिएगा, भारत के जो फेमस अवार्ड है कौन जीता है रिसेंटली उसके बारे में आप पढ़ लीजिएगा, क्योंकि अवार्ड से, गेम से, स्पोर्ट्स से इससे क्वेश्चन रहता ही रहता है, दो तीन क्वेश्चन रह सकता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका म्यूजिक से, यानी कि जो आपका कुमार गंधर्व अवार्ड है ये म्यूजिक से, संगीत से संबंधित है। तो चलिए इसका आंसर हम लोग यहाँ पे संगीत करते हैं, ठीक है। चलिए आते हैं अगले, अगला क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है which river is known as the Ganga of Madhya Pradesh. इनमें से कौन सी नदी ऐसी है जिसे मध्य प्रदेश का गंगा कहा गया है? आपको पता है गंगा भारत की सबसे लंबी नदी है, इक्कीस सौ इक्कीस किलोमीटर का, अ, न, आता है। सेकंड नंबर पर जो आता है उसका गोदावरी है, अ, ये आपका दक्षिण भारत की गंगा कही जाती है। लेकिन मध्य प्रदेश में जो सबसे लंबी नदी बहती है उसका नाम है बेतवा। बेतवा नदी जो है सबसे लंबी नदी बहती है और इस बेतवा नदी के किनारे ही बहुत सारे शहर बसे हुए हैं, बहुत सारे प्लांट लगे हुए हैं, इसीलिए उसे मध्य प्रदेश का गंगा कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप एक काम कीजिए, आप अगर प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो इसी से मेरे साथ ही कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना ही होगा कि आप कमेंट सेक्शन खोल के रखिए, वीडियो को क्वेश्चन पढ़िए, क्वेश्चन पढ़ने के बाद उसका आंसर दीजिए। जैसे फोर का लिख के रखिए, जैसे हम बताते हैं फोर का क्वेश्चन, क्वेश्चन पढ़िए, उसके बाद उसका आंसर बताइए, ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। ऐसे फोर का ए, फोर का बी, फाइव का ए, फाइव का बी, ऐसे लिख लिख के लिख लिख के कमेंट करते रहिए। इससे आपका भी प्रैक्टिस होगा, इंगेजमेंट अगर आपका रहेगा, अगर आपका इंगेजमेंट रहेगा तो आपका दिमाग ज़्यादा काम करेगा, आपका फोकस ज़्यादा रहेगा। आप प्रैक्टिकल करके देख सकते हैं। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। What is the total number of national park in Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में total number of national park की संख्या कितनी है? तो देखिए ऐसा है कि मध्य प्रदेश भारत का एकमात्र ऐसा स्टेट है जिसमें सबसे ज्यादा नेशनल पार्क है। ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और मध्य प्रदेश में ही जो चीता है, मोदी साहब उस चीता को लाए थे, उसमें से, अ, कुछ दुर्घटना हो गया चीता के साथ, बट मध्य प्रदेश में ही जो नेशनल पार्क है वो सिचुएटेड है सबसे ज्यादा, तो उसका आंसर हो जाएगा आपका दस। कूनो नेशनल पार्क में चीता को लाया गया था, ये चीज भी आपको ध्यान में रखना है। तो मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा नेशनल पार्क है, नेशनल पार्क की संख्या कितनी है? दस है। चलिए आते हैं अगला क्वेश्चन पे। What is the old name of Madhya Pradesh. Madhya Pradesh का आपको हिस्ट्री के बारे में हल्का आइडिया होना चाहिए कि पुराना नाम कौन सा था, कौन मध्य प्रदेश का नाम रखा गया था, कौन कौन से बड़े बड़े राजा आए थे, है ना, मध्य प्रदेश को कब स्टैब्लिश किया गया था, कितना नंबर पर रैंकिंग था, तो ये सब बेसिक नॉलेज आपको होना चाहिए। ये विकीपीडिया पढ़ेंगे तो आपको बेसिक चीज आपको वहीं पे मिल जाएगा। मध्य प्रदेश का जो पुराना नाम था उसका नाम था मध्य, जस्ट सेकेंड, अवध है, मगध है, मध्य भारत है या फिर काकरा खंड है। जी बिल्कुल, इसका सही नाम हो जाएगा मध्य भारत। मध्य भारत कर्क खंड जो है वो झारखंड को कहा जाता है और मगध बिहार साइड को कहा जाता था, तो मध्य भारत इसका सही आंसर हो जाएगा। यानी कि मध्य प्रदेश का जो पुराना नाम था उसका था नाम मध्य भारत। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, टाइम कम इसलिए थोड़ा जल्दी जल्दी बोल रहे हैं सर।
अगला क्वेश्चन है who among the following took the oath as the first governor of Chhattisgarh state. इनमें से कहा गया है कि इनमें से कौन है जो छत्तीसगढ़ स्टेट का गवर्नर के तौर पे शपथ लिए थे पहली बार, यानी छत्तीसगढ़ के पहला गवर्नर इनमें से कौन है। इसका ऑप्शन है Dinesh Nandan Sahay, K Shankar Narayan, W A Seswat और सुरजीत सिंह बरनाला। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा दिनेश लाल सहाय। दिनेश लाल सहाय जी तो वो आपके छत्तीसगढ़ स्टेट के पहले गवर्नर थे। अगला क्वेश्चन, गवर्नर से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, करंट गवर्नर कौन है, इससे जस्ट पहले वाला गवर्नर कौन थे और सबसे पहला गवर्नर कौन थे। ये छत्तीसगढ़ का, मध्य प्रदेश का, ठीक है, ये दोनों रट लीजिएगा और प्रेसिडेंट के बारे में भारत का पढ़ लीजिएगा। साथ ही साथ चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी आपको पढ़ लेना है, अभी वाला कौन थे, पहले वाला कौन थे, इससे जस्ट पहले वाला कौन थे, ये चीजें आपको दिमाग में बैठा लेनी है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर देखा गया टीसीएस पूछता है। अगला क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है tin, mica and iron ore producing main district in the state is, मतलब इनमें से कौन सा ऐसा शहर है, कौन सा ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जो टीन का, माइका का और आयरन ओर को ज्यादातर मात्रा में प्रोड्यूस करता है, मेन मात्रा में, मतलब सबसे ज्यादा मात्रा में आप कह सकते हैं इनमें से कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जो प्रोडक्शन करता है टीन, माइका और आयरन का। ऑप्शन है बस्तर, कांकेर, बालाघाट, सरगुजा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बस्तर। बस्तर ऐसा स्टेट है जिसमें टीन, माइका, आयरन और सबसे ज्यादा प्रोडक्शन होता है। अगला क्वेश्चन है इन विच, अब यहाँ बस्तर देख के आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कौन सा डिस्ट्रिक्ट का है, तो ये छत्तीसगढ़ के बारे में पूछा गया है। इस टाइप से क्वेश्चन पूछेगा, आपको स्टेट का नाम नहीं दिया रहेगा, लेकिन स्टेट का जो डिस्ट्रिक्ट है उसका नाम दिया रहेगा। अगर आप उसके बारे में पढ़े होंगे तो आपको आइडिया लगेगा कि किस स्टेट से क्वेश्चन है, अगर नहीं पढ़े होंगे तो आपको ये भी पता नहीं चलेगा कि यार क्वेश्चन कौन से स्टेट से संबंधित था। ठीक है, तो ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, थोड़ा ट्विस्ट करके पूछेगा, है ना। तो वो सभी के सभी पैटर्न को देखने के बाद मैंने इस टाइप का क्वेश्चन बनाया। अगला क्वेश्चन है in which district is Gomarda wild life sanctuary is situated, है ना। बोला गया है कि इनमें से कौन सा ऐसा डिस्ट्रिक्ट है, स्टेट नहीं बोला है, डिस्ट्रिक्ट बोला है, ठीक है। स्टेट वाला क्वेश्चन पुराना हो गया भाई साहब, अब डिस्ट्रिक्ट वाला क्वेश्चन। इनमें से कौन सा ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जिसमें गोर, अ, गोमारा, गोमर्डा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इनमें से कौन से डिस्ट्रिक्ट में बसा हुआ है। उसका ऑप्शन दे रहा है कोरबा, रायगढ़, राय, रायपुर, रायगढ़ और बस्तर। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि रायगढ़। रायगढ़ ऐसा स्टेट है जहाँ पे national park Gomarda wild life sanctuary बसा हुआ है, ठीक है, wild life sanctuary, sorry national park में कह रहा हूँ। अगला क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है which is the oldest temple of Chhattisgarh. देखिए जितना भी पुराना पुराना टेम्पल है या बहुत ही फेमस फेमस टेम्पल है, नदी है, नेशनल पार्क है, सेंचुरी है, wild life sanctuary, wild life सेंचुरी हो गया, उसके बाद बायोस्फीयर रिजर्व है, ठीक है। इसके बाद कोई पहाड़ वहाड़ ऐसा कुछ फेमस चीज़ है, है ना, कोई यूनेस्को का हेरिटेज साइट है, उसके बारे में तो भाई साहब पढ़ ही लीजिएगा। कोई फेमस अवार्ड है, कोई खिलाड़ी है जो बहुत फेमस है, रिसेंट अभी कुछ गेम वेम हुआ था अगर उस स्टेट में, तो उसको तो बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा, उससे क्वेश्चन आएगा ही आएगा, क्योंकि टीसीएस के पैटर्न में यही सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए, तो इसका जो सही इसका ऑप्शन दिया गया है Siddheshwar temple, Mahamaya temple, Devrani Jethani temple और लक्ष्मेश्वर टेम्पल। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, देवरानी जेठानी टेम्पल, ठीक है। इसके बारे में मुझे हिस्ट्री नहीं पता है देवरानी जेठानी टेम्पल, आप चाहें तो गूगल करके पढ़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, which one of the following is largest national park in Chhattisgarh state. बताइएगा एरिया के हिसाब से इनमें से कौन सा ऐसा नेशनल पार्क है जो सबसे बड़ा है छत्तीसगढ़ स्टेट में। ऑप्शन दिया गया है कुतुरू, <laughs> ये खाली नहीं है, नेशनल पार्क का नाम है, कांगेर वैली, इंद्रावती और संजय जिसको गुरु घासीराम जिसका नाम चेंज कर दिया गया है, है ना, तो वो बताइएगा इनमें से कौन सा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा संजय यानी कि Guru Ghasiram national park Chhattisgarh state का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है बाई एरिया। अगला क्वेश्चन पे आते हैं। इस टाइप के क्वेश्चन देखिएगा आपको कुछ कुछ एग्जामिनेशन में पूछे जा चुके हैं, इस टाइप के एग्जामिनेशन कुछ कुछ एग्जामिनेशन में इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, arrange the following coal mines of India from east to west. कुछ फेमस जो कोल माइंस होंगे उसके बारे में आपको बता दिया जाएगा, या कुछ फेमस जो एरिया होंगे उसके बारे में आपको बता दिया जाएगा और बोले जाएगा कि बताइए इसको ईस्ट से वेस्ट, वेस्ट से नॉर्थ, ईस्ट नॉर्थ से साउथ, ऐसे वैसे लन फन बारह सत्रह अरेंज कीजिए। ऑप्शन दिया गया यहाँ पे आपको ईस्ट से वेस्ट में अरेंज करना है, ठीक है, ईस्ट से आपको वेस्ट की तरफ अरेंज करना है, है ना। सबसे ऑप्शन दिया गया बोकारो, आदिलाबाद, रानीगंज और विश्रामपुर, ठीक। तो आप देखिएगा भारत का नक्शा में आप दिमाग लगाइएगा तो सबसे आपको पता चलेगा कि यार बोकारो तो झारखंड में है, तो झारखंड तो कहीं यहाँ पे आएगा, ठीक है। इसके बाद आदिलाबाद जो है वो आपका आ, शायद छत्तीसगढ़ में है। चलिए आदिलाबाद के बारे में हमको नहीं पता, ये मान लेते हैं। रानीगंज वेस्ट बंगाल में है, तो चलो रानीगंज वेस्ट बंगाल में ये हमको पता चल गया। मतलब सबसे पहले तो रानीगंज आएगा क्योंकि उसके बाद तो फिर बांग्लादेश पड़ता है भाई साहब, तो आएगा तो रानीगंज ही। इसके बाद विश्रामपुर है छत्तीसगढ़ में, तो छत्तीसगढ़ थोड़ा सा डाउन चला गया नीचे, तो छत्तीसगढ़ तो बाद में बेसिकली बाद में ही आएगा, है ना, पहले आपका झारखंड ही आएगा। तो चलिए इसको अरेंज करते हैं, तो मतलब कुल मिलाकर के तीसरा नंबर यानी कि रानीगंज सबसे पहले आएगा, ठीक। इसके बाद कौन सा आएगा, उसका झारखंड यानी बोकारो दूसरा नंबर पे आएगा, ठीक। इसके बाद विश्रामपुर आएगा चौथा नंबर पे, तो आदिलाबाद आपका यूपी में पड़ जाएगा, यानी कि three one four two, three one four two कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी में है थ्री वन फोर टू, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इस टाइप का थोड़ा सा अरेंज करने दिया जा सकता है। ऐसा क्वेश्चन देख के कभी ये गलती ना करे कि ये बड़ा क्वेश्चन इसको छोड़ देते हैं बाद में करेंगे, नहीं। जितना क्वेश्चन देखने में बड़ा लगता है ना, वो क्वेश्चन उतना सिंपल और लॉजिकल होता है। उसमें बस आपको लॉजिक लगाना होता है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट दिमाग लगाते हैं तो आपका वो क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। तो बड़ा क्वेश्चन को पहले कीजिए, ठीक है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे।
अगला क्वेश्चन है, in which of the following which in which one of the following types of coal higher percentage of carbon is found. ये तो भाई साहब आपको पता ही होगा, इनमें से कौन सा ऐसा कोयला है जिसमें सबसे ज़्यादा कार्बन पाया जाता है। तो आपको पता होगा एंथ्रासाइट जो कोयला होता है उसमें 86% से ज़्यादा कार्बन पाया जाता है। अगर बिटुमिनस की बात करें तो 56 टू 86% कोयला पाया जाता है। लिग्नाइट में आपका 56 से थोड़ा सा कम होता है और पीट में आपका बहुत ज़्यादा कम होता है, लगभग 30-40% के आसपास पीट में कार्बन का मात्रा होता है, CC carbon content. Carbon content के हिसाब से ही अब इसको हम लोग कैटेगराइज करते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा एंथ्रासाइट कोल। अगला क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है which of the following rock system in India is the main source of coal deposit. इनमें से कौन सा ऐसा रॉक सिस्टम है जो कि मेनली भारत में कोयला के लिए रिस्पॉन्सिबल है। अब इसका ऑप्शन पढ़िए, हो सकता है इसका आंसर आपको नहीं पता हो, इसका ऑप्शन पढ़िए। Dharwar system, Vindhyan system, Gondwana system, Kadapa system. Kadapa हो गया तमिलनाडु साइड का, तो इधर तो नहीं है सबसे ज़्यादा कोयला, ये तो हम जान रहे हैं। धारवाड़ सिस्टम आपका बीच वाला रीजन का हो गया तो उसमें भी नहीं है ज़्यादा। विंध्यान हो सकता है, गोंडवाना हो सकता है। अब गोंडवाना आप जैसे ऑप्शन में देखेंगे आप मार देंगे कि गोंडवाना थ्योरी से ही कोयला बना है और गोंडवाना नाम ही इसलिए पड़ा क्योंकि वो गोंडवाना सिस्टम का कोयला था। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे, लॉजिक लगाएंगे तो ज़्यादातर चांसेस है कि आप सही टिक मारेंगे। चलिए आते हैं अगला क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है Vishrampur area. Vishrampur is famous for which of the following mines. Vishrampur इनमें से कौन से माइंस के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। अभी मैंने आपको बहुत सारे एरिया बताया, मैंने कहा ना कि भाई बहुत फेमस फेमस एरिया, बहुत फेमस फेमस आपका माइंस के बारे में पूछ देगा, बताओ ये, ये माइंस ईस्ट से वेस्ट में किस डायरेक्शन में है, किसके लिए फेमस है। तो आपको अगर पता रहता है कि कोयला के लिए फेमस है तो आप फटाक से टिक मारते कोयला, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है which of the following group of state account for about 90% of annual production in India coal of coal, ठीक है, मतलब कुल मिलाकर बोला गया है इनमें से ऐसा कौन सा स्टेट है, ग्रुप स्टेट, मतलब दो तीन गो ऐसा स्टेट होगा, उसको अगर हम मिला देंगे तो भारत का 90% कोयला का प्रोडक्शन यही दो तीन स्टेट करता है, ठीक है। तीन स्टेट दिया है तो तीनों स्टेट को अगर हम मिला दें तो भारत का लगभग 90% कोयला यही स्टेट करता है, ठीक है। तो याद रखिएगा जॉक, जॉक बोले तो झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़। तो देखिएगा झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ का पहला ऑप्शन पे, तो option number A is the correct answer. चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है who was the first coal minister of India, ठीक है, ऐसा क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। तो भाई साहब जो एक क्रांतिकारी थे बीजू पटनायक, है ना, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ बोला सॉरी, उड़ीसा के थे ये, और उड़ीसा में अभी भी शायद इन्हीं का गवर्नमेंट चल रहा है, इन्हीं का मतलब जो वंशज है वही अभी गवर्नमेंट चला रहे हैं, सीएम वहीं के हैं, जो उड़ीसा के होंगे वो बताइएगा, है ना। Who was the first CM of coal minister of India, coal minister कौन थे पहले? पहले कोल मिनिस्टर थे बीजू पटनायक, ठीक है।
चलिए बाकी हिस्ट्री पढ़िएगा तो बहुत कुछ सुधार हुआ था उस पर्टिकुलर टाइम में कोल मिनिस्टर बनने के बाद, क्योंकि कोल कोल माइनिंग का इतिहास बहुत गंदा था भाई सब, है ना। 1947 के बाद जब वो बने थे कोल मिनिस्टर तो बहुत सारा कोल में चेंजेस आया था, बहुत सारा रेगुलेशन वेगुलेशन जितना बना है उसी के टाइम पे बना है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। Who is currently CMD of Coal India Limited? Coal India Limited के सीएमडी करंटली सीएमडी कौन है? Coal India Limited के करंट सीएमडी कौन है? ऐसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा श्री प्रमोद अग्रवाल। अगर ऐसे ही सेम क्वेश्चन पूछ देगा SECL के वर्तमान कौन है, तो प्रेम सागर मिश्रा, ठीक है, याद रखिएगा प्रेम सागर मिश्रा। एनुअल रिटर्न का भी आप थोड़ा सा पढ़ लीजिए तो अच्छा रहेगा। चलिए आते हैं अगला क्वेश्चन पे। ये क्या पूछा है? CMD of Coal India, Coal India पूछा है प्रमोद अग्रवाल, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आते हैं। SECL has currently dash number of coal mines. SECL के पास कितने नंबर ऑफ कोल माइंस है? तो एनुअल रिटर्न आपको पढ़ना पड़ेगा, ऐसे नहीं चलेगा, ठीक है। लगभग आ, मेरे हिसाब से तेरह एरिया है, बहुत पहले मैं पढ़ा था, अब याद नहीं मुझे। तेरह एरिया है और सिक्सटी सेवन माइंस टोटल इसमें चल रहा है, ठीक है। सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन SECL इस बार दिया है, लगभग 167 मिलियन टन का प्रोडक्शन ये दिया हुआ है, जितनी सब्सिडरी है उसमें से सबसे ज़्यादा। तो SECL का जो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 67। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, who is the CMD of SECL। अभी हम थोड़ा देर पहले आपको बता ही रहे थे, अभी देखिए क्वेश्चन पूछ दिया। 19 नंबर का आंसर हम बताएंगे नहीं। अगर आपका फोकस बना हुआ है मेरे वीडियो पे, अगर आप सीरियस होकर वीडियो को देख रहे हैं, आप एग्जामिनेशन का सीरियस होकर तैयारी कर रहे हैं, तो इस क्वेश्चन का आंसर तो आपको पता होगा। इस क्वेश्चन का आंसर मैंने बताया है, नहीं देखें अभी तक वीडियो, पॉज कीजिए, बैक जाइए, फिर से वीडियो को देखिए, फिर से वीडियो को देखिएगा। क्वेश्चन बहुत सारा आप देखेंगे, आपका दिमाग में क्वेश्चन बैठेगा, डाटा बैठेगा, तो आपका फ्यूचर में काम आएगा। जब एग्जाम देंगे तो हो सकता है आपका तुक्का भी लड़ जाए, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके सबकॉन्शियस माइंड्स में वो डाटा स्टोर होगा। तो इसका आंसर आप बताइएगा, उन्नीस का आंसर क्या होगा? ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है SECL was incorporated in, ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, Coal India कब इनकॉर्पोरेट हुआ, SECL कब इनकॉर्पोरेट हुआ, हिस्ट्री ऑफ कोल का भारत में क्या मतलब इतिहास रहा है कोयला का, तो वो आप मेरा यूट्यूब वीडियो में ही मिल जाएगा आपको। आपको सर्च करना है हिस्ट्री ऑफ कोल माइनिंग, आप सर्च कर सकते हैं। बाई Black Diamond लिखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, तुरंत आ जाएगा। उस वीडियो को देख लीजिएगा सर, एक दो और वीडियो होगा तो वो भी देख लीजिएगा, इससे आपका पूरा जो डाउट है ना सब क्लियर हो जाएगा, ठीक है। कैसा इतिहास रहा है, कैसे कैसे बना है, सब मैंने उसमें बता दिया। तो SECL कब इनकॉर्पोरेट हुआ था? SECL इनकॉर्पोरेट हुआ था 1985 में, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है डिफ, एक सेकंड यार, एक सेकंड, एक सेकंड, डिफ्लेग्रेशन है। डिफ्लेग्रेशन क्या है? रैपिड एक्सप्लोजन है, एक्सप्लोजन एंड बर्निंग है, rapid burning but not an explosion है, क्या है? ऑप्शन नंबर डी तो नहीं दिया है, नन ऑफ द अबव होना चाहिए। चलिए इसका आंसर बताइएगा। इसका आंसर हो जाएगा, देखिए जब डिफ्लेग्रेशन का मतलब क्या होता है, अचानक से जलने लगता है, एक्सप्लोजन नहीं होता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं रैपिड डिफ्लेग्रेशन, रैपिड बर्निंग हो जाता है बट नॉट एन एक्सप्लोजन। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, in case of an open cast mines blasting the dozer the danger zone comprise of area within the diameter. Danger zone पूछा है, पहले 300 मीटर था, 500 मीटर हो गया है, लेकिन मेटली माइंस में, मेटलीफेरस माइंस में अभी भी 300 मीटर है, बट आप कोल माइंस के हैं तो इसीलिए आपको 500 मीटर टिक मारना पड़ेगा। इसका आंसर हो जाएगा option number C 500 metre. Danger zone open cast mines में 500 मीटर है। तो ओपन कास्ट माइंस का भी आपको बेसिक पता होना चाहिए, ठीक है। ओपन कास्ट माइंस से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, which of the following is not a type of delay detonator. इनमें से कौन सा डिले डेटोनेटर का टाइप नहीं है? ये, ये क्वेश्चन अच्छा है। Half second, milli second, short delay, high tension. बताइएगा इनमें से कौन सा है जो डिले डेटोनेटर का टाइप नहीं है। देखिएगा दो टाइप के डेटोनेटर होते हैं, एक होते हैं हाई टेंशन, एक होते हैं लो टेंशन। लो टेंशन का हम लोग माइनिंग में इस्तेमाल करते हैं और हाई टेंशन का हम लोग माइनिंग में इस्तेमाल नहीं करते हैं, बल्कि इसको डिफेंस सेक्टर के लिए इस्तेमाल करते हैं। आदमी को नुकसान पहुंचाना हो तो उस कंडीशन में लोग इस्तेमाल करते हैं, या फिर कोई बड़ा बड़ा बिल्डिंग गिराना हो एक बार में तो हम लोग उसका इस्तेमाल करते हैं हाई टेंशन डेटोनेटर का, ठीक है। तो लो टेंशन डेटोनेटर का ही टाइप है मिली सेकेंड, हाफ सेकेंड, इसके बाद इसी में शॉर्ट डिले, लॉन्ग डिले सब इसी में आता है। तो हाई टेंशन डेटोनेटर जो है वो डिले डेटोनेटर का टाइप नहीं है। तो अब अगला आते हैं अगला क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है which is primary charge of in an explosive. इनमें से बताइएगा प्राइमरी चार्ज कौन सा होता है। तो ए एस ए होता है आपका प्राइमरी चार्ज और पी टी एन होता है आपका बेस चार्ज, ठीक है, बेस चार्ज, ठीक है। चलिए तो इसका आंसर, अ, क्या हो जाएगा, प्राइमरी चार्ज हो जाएगा ए ठीक है। इसका टिक मार रहे हैं हम, कहीं हो सकता है छूट गया एक आध क्वेश्चन, देखिए यहाँ पे छूट गया, ठीक है। चलिए तो एक आध क्वेश्चन छूट गया होगा, बाद में सबमिट करेंगे इसको। Which of the following is not a branded banded constituent of coal. इनमें से कौन जो है वो बैंडेड कंस्टिट्यूएंट ऑफ कोल नहीं है? बिट्रेन, क्लेरेन, ड्यूरेन, डाइक, ठीक है। तो भाई साहब आपको पता है बिट्रेन, क्लेरेन, ड्यूरेन, फ्यूजन टाइप का चार टाइप का बैंडेड कंस्टिट्यूएंट होता है, ठीक है, जो कि कोयला में पाया जाता है। सबका अलग अलग प्रॉपर्टी होता है, कोई सॉइल द फिंगर करता है, कोई नहीं करता है, कोई चमकदार होता है, कोई बैंड लेयर में पाया जाता है, कोई डल प्रॉपर्टी का होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, dyke. Dyke जो है एक फिजिकल जियोलॉजिकल डिस्टर्बेंस है, ये कोई बैंडेड कंस्टिट्यूएंट नहीं है, ठीक है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। हाँ मस्त क्वेश्चन, मजेदार क्वेश्चन। देखिएगा क्वेश्चन नंबर 26। आजकल टीसीएस क्या कर रहा है, एक्सप्लोसिव चैप्टर का, वेंटिलेशन चैप्टर का और मेथड ऑफ वर्किंग का, ये तीन टॉप चैप्टर ऐसे हैं, इसका कुछ न्यूमेरिकल बना दे रहा है, ठीक है, न्यूमेरिकल बना के आपके सामने परोस दे रहा है। अब ये जो न्यूमेरिकल मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ ना, ये न्यूमेरिकल के बारे में आपको बताता हूँ। इसमें क्वेश्चन क्या है मैं पढ़ता हूँ पहले। एक कोल हेडिंग 4 मीटर वाइड एंड अढ़ाई metre high Has an advance of एक metre per cycle, the amount of explosive use in blasting is छः kilo, give a specific gravity of the coal if, मतलब स्पेसिफिक ग्रेविटी बोला है 1.5 है, देन पाउडर फैक्टर क्या होगा। मतलब कुल मिलाकर के बोला है कि भैया जब एक हेडिंग है, एक हेडिंग की बात करें तो 4 मीटर चौड़ा है, हाइट की बात करें, ठीक है, अगर हाइट की बात करें तो हाइट है हमारा अढ़ाई मीटर, मतलब गैलरी साइज आपका दे दिया है। इसके बाद ये भी बता दे रहा है कि एक ब्लास्टिंग जब आप करते हैं तो 1 मीटर तक आप कोयलवा जो है वो काट लेते हैं, ब्लास्टिंग करके गिरा देते हैं कोयला, ठीक, एक साइकिल में आप 1 मीटर गाड़ मतलब कोयला जो है ब्लास्टिंग करके गिरा देते हैं। इसके बाद बोला है the amount of explosive used in blasting is 6 kilo, मतलब एक बार आप जब ब्लास्टिंग कर रहे हैं ना तो 6 किलो बारूद का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आप बताइएगा भाई साहब स्पेसिफिक ग्रेविटी 1.5 है तो पाउडर फैक्टर क्या होगा। तो सिंपल सा पाउडर फैक्टर का फॉर्मूला होता है, ठीक है, उस फार्मूला में आप पुट करेंगे, आपका सेम इसी में से कोई न्यूमेरिकल आ जाएगा। न्यूमेरिकल वाला वीडियो मैं एक काम करूंगा, न्यूमेरिकल का मैं बना दूंगा, अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं न्यूमेरिकल वाला एक वीडियो बना दूंगा, उसमें मैं कोशिश करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा न्यूमेरिकल कवर करा, करा सकूँ, ठीक है। आइए जो क्वेश्चन मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये क्वेश्चन आप बिलीव नहीं करेंगे, ये क्वेश्चन गेट का क्वेश्चन है और गेट में मल्टीपल टाइम पूछा है, मल्टीपल टाइम, मल्टीपल टाइम्स। इसके बाद ये क्वेश्चन सेम NCL में पूछा है, सेम ये क्वेश्चन यूपीपीएससी में पूछा है, सेम यही क्वेश्चन आपका शायद Coal India का एक दो और एग्जाम में पूछा है। तो ये सेम क्वेश्चन, डाटा भी चेंज नहीं है भाई साहब, डाटा भी चेंज नहीं है, एकदम सेम, 1 मीटर यहाँ पे, अढ़ाई मीटर यहाँ पे, 4 मीटर यहाँ पे, 1.5 मीटर यहाँ पे, सेम है। मतलब आपको पाउडर फैक्टर और दो चार को ऐसा फॉर्मूला अगर रट लेंगे तो आपका काम चल जाएगा, ठीक है। तो चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। हालांकि इसको अगर सॉल्व करेंगे तो कितना आना चाहिए, जस्ट सेकंड मुझे थोड़ा साइड में कैलकुलेट कर लेने दीजिए, है ना, 2.5 आना चाहिए लगभग बी, बाकी न्यूमेरिकल वाला वीडियो मैं इसको बता दूंगा। चलिए आते हैं अगला। Emulsion explosive is a mixture of, emulsion explosive इनमें से किसका मिक्सचर है बताइएगा। Ammonium nitrate TNT nitroglycerine, ammonium nitrate TNT guar gum, ammonium nitrate and water NG, ammonium nitrate water hollow micro particle, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी अमोनियम नाइट्रेट टीएनटी और नाइट्रोग्लिसरीन, ठीक है। टाइम ज़्यादा लग जाएगा, देखो आधा घंटा से ऊपर हो गया, इसीलिए अब चाह रहे हैं कि जल्दी कराएं, बट हम क्या है कि जब भी पढ़ाते हैं घुस ही जाते हैं उसमें, पुराना आदत है। अगला क्वेश्चन पे आता है, to prevent slope failure the blasting system selected should be. अगर आप स्लोप फेलियर को रोकना चाहते हैं तो बताइएगा इनमें से कौन सा ब्लास्टिंग सिस्टम को अडॉप्ट करेंगे। देखिए स्लोप फेलियर बेसिकली क्यों होता है, रीजन पता होना चाहिए आपको। स्लोप कॉन्सेप्ट क्लियर होगा क्वेश्चन बनेगा, फटाफट बनेगा, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा तो कल रट के जाएंगे, क्वेश्चन लिमिटेड बनेगा, थोड़ा कॉन्सेप्चुअल कर दिया, थोड़ा घुमा दिया तो गड़बड़ा जाएगा।
तो स्लोप फेलियर बेसिकली होता है वाइब्रेशन के कारण। अब वाइब्रेशन को रोकने के लिए क्या उपाय है भाई? तो डेक चार्जिंग से वाइब्रेशन रुकेगा ना भाई, इससे वाइब्रेशन नहीं रुकेगा, इसे हार्ड स्टार्टा जो लेयर में होता है उसको तोड़ते हैं। मफल ब्लास्टिंग से वाइब्रेशन रुकेगा ना भाई, इससे हाई जो फ्लाई रॉक होता है उसको रोकते हैं, इसके भी नहीं होगा। तो इससे होगा, प्री स्प्लिटिंग से होगा। प्री स्प्लिटिंग मतलब पहले ब्लास्टिंग करके फाड़ दो, उसके बाद फिर उसके बाद ब्लास्टिंग करो, तो उससे वाइब्रेशन आगे तक नहीं पहुंचता है। वाइब्रेशन हवा में थोड़ी जाएगा भाई, वाइब्रेशन जमीन से जाएगा, बीच का जमीन में हम तोड़ देंगे कैसे होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा प्री स्प्लिटिंग। अगला उस क्वेश्चन पे आते हैं, the point beyond which the material coal can not be economically extracted out is called. ये क्वेश्चन भी मल्टीपल टाइम पूछा है भाई साहब, मल्टीपल टाइम। देखिए इसका आंसर हो जाएगा ब्रेक इवन स्ट्रिपिंग रेशियो। एक ऐसा लिमिट होता है, इसके बाद आप इकोनॉमिकली एक्सट्रैक्ट नहीं करते हैं, वो नो प्रॉफिट नो लॉस वाला कंडीशन हो जाता है। इसके बाद अगर आप करते हैं तो आपको घाटा होता है, ठीक है, फायदा नहीं होता है। अगला क्वेश्चन पे आता है, the distance between the two holes in a same row is called. एक ही रो में दो ठो होल के बीच का जो दूरी होगा उसको क्या बोलेंगे? उसको स्पेसिंग बोलेंगे। बर्डन क्या होता है, स्पेसिंग क्या होता है, आपको फट से बता देते हैं, रुक जाइए एक मिनट। मान के चलिए बेंच है, ये बेंच का कोना है, है ना, तो बेंच का कोना से लेकर जो पहला होल होता है ना उसके बीच का जो दूरी होता है, ठीक है, इसका और एक जस्ट उसको हम लोग बोलते हैं बर्डन, ठीक है, उसको बोलते हैं बर्डन। इसके बाद एक होल से दूसरा होल का जो दूरी होता है उसको बोलते हैं स्पेसिंग, ठीक। चलिए आते हैं अगला क्वेश्चन पे, इसका आंसर स्पेसिंग हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, what is are types of ramps. Ramps इनमें से कौन से टाइप के होते हैं? तो देखिए जो रैंप होते हैं ना वो स्पाइरल भी होते हैं, ठीक है, स्पाइरल के साथ साथ स्विच बैक भी होते हैं और जिगजैग भी होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सब। आते हैं अगले क्वेश्चन पे, which one of the following term is not related to open cast mining. इनमें से कौन सा ऐसा टर्म है जो ओपन कास्ट माइनिंग से रिलेटेड नहीं है? बॉक्स कट, जब माइंस कभी भी ओपनिंग करते हैं तो बॉक्स कट लगाते हैं। बॉक्स कट दो टाइप के होते हैं, internal box cut, external box cut. इसके बाद हाईवाल, हाईवाल बेंच का ही फेस को कहा जाता है, ठीक है। क्रेस्ट, क्रेस्ट आपका जो मेन पॉइंट होता है ऊपर वाला पीक पॉइंट जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, है ना, क्रेस्ट इसको बोला जाता है। और विंज, विंज जो है वो भाई साहब रेज विंज जो Metal Mining से संबंधित है, जो कि अंडरग्राउंड माइंस में यूज होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, ये भी मल्टीपल टाइम पूछ चुका है भाई, NCL में भी पूछा है, पचास बार अलग अलग एग्जाम में पूछा है। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, which one of the following is the most likely mode mode of slope failure for waste dump. बोला गया है अगर आप वेस्ट डंप कहीं पे रखे हुए हैं, ठीक है, तो इनमें से बताइएगा कौन सा टाइप का फेलियर जो है वो जनरली सबसे ज़्यादा होता है, सबसे ज़्यादा होता है, ये चीज़ पूछा गया है, ठीक है। तो देखिए तीन टाइप के फेलियर आपके होते हैं, circular failure, wedge failure, plane failure और टॉपलिंग भी होता है, सॉरी चार टाइप के होते हैं, है ना। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा सर्कुलर। सर्कुलर फेलियर सबसे ज़्यादा होते हैं, ठीक है। फेलियर के बारे में भी मैं वीडियो बनाया हूँ ओपन कास्ट वाला में, अगर आप खोजेंगे मेरा वीडियो भाई साहब प्ले लिस्ट में जाके आपको बहुत सारा वीडियो मिलेगा, जाके देखिए तो सही, आपका सब डाउट क्लियर हो जाएगा। बहुत सारे टॉपिक पे वीडियो बनाया हूँ, मुझे खुद नहीं पता है भाई, साढ़े सात सौ से ऊपर वीडियो बनाया हूँ, तो मुझे खुद नहीं पता मैं किस टॉपिक को टच किया हूँ, किस टॉपिक को नहीं किया हूँ। अब मेरा दिमाग ऐसा है कि आज हम अगर कुछ बना दिए वीडियो तो कल हम भूल जाएंगे कल क्या बनाए थे, थोड़ा सा कमज़ोर खोपड़ी है। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पे। बोला गया है कि आर क्यू डी अगर साठ परसेंट है, then select most accurate Description of for roof strength. देखिए आरकोडी होता है, फिर आर एम आर होता है, ठीक है, रॉक मास रेटिंग इसको बोलते हैं, फिर एम आर एम आर होता है, फिर मॉडिफाइड आर एम आर होता है जो कि वैन विस्की के द्वारा बनाया गया था, ठीक है। तो ऐसे कर करके बहुत सारा पैरामीटर होता है, है ना, जिससे आप रॉक का स्ट्रेंथ नापते हैं, ठीक है। इसके बाद मोस स्केल ऑफ हार्डनेस है, वो सबसे हार्डनेस नापते हैं। प्रोटोडाइकोन ऑफ स्ट्रेंथ है, उससे हार्डनेस नापते हैं, ठीक। चलिए आते हैं आगे। तो इसका आंसर बोला गया है कि क्वेश्चन बोला गया है कि भाई कौन सा कितना परसेंट, ठीक है, बोला गया है कि कितना परसेंट, साठ परसेंट दिया गया है, तो बताइएगा रूफ कैसा होगा, तो रूफ होगा फेयर। तो जो डाटा है चार्ट उसको रट लीजिएगा। पॉइजन्स रेशियो, पॉइजन्स रेशियो क्या होता है पूछा है, lateral strain by longitudinal strain, longitudinal strain by lateral strain, lateral stress by lateral strain, lateral strain by lateral stress, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लेटे लेटे लॉन्ग चबा रहे हैं। क्या कर रहे हैं भाई साहब, लेटे लेटे लॉन्ग चबा रहे हैं। ये क्वेश्चन है यूपीपीएससी में पूछा था, बहुत सारे एग्जाम में मल्टीपल टाइम पूछा चुका है। तो लेटे लेटे लॉन्ग चबा रहे हैं। अब भाई लेट ऊपर रहेगा, लॉन्ग नीचे रहेगा, बाकी स्ट्रेन ही रहेगा, ठीक है, स्ट्रेन ही रहेगा, है ना। तो लेटरल बाई लॉन्गिट्यूडनल, यहाँ पे स्ट्रेन लगा दीजिए, यहाँ स्ट्रेन लगा दीजिए, हो गया आंसर। चलिए तो इसका आंसर हो जाएगा लेटे लेटे लॉन्ग वाले लेटरल लेटरल कहाँ गया, लेटरल स्ट्रेन बाई लॉन्गिट्यूडनल। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, which one of the following gas is non toxic और नॉन पॉइजनस। इनमें से कौन सा ऐसा गैस है जो ना जहरीला है ना पॉइजनस है, ना जहरीला है ना टॉक्सिक, ठीक है, वो मतलब वही मतलब है भाई, है ना, वही मतलब है लगभग लगभग। तो देखिएगा सीओ भाई साहब, सीओ जहरीला है, आदमी लेगा तो तीन सौ दो सौ गुना ज़्यादा स्पीड से आपका इनहेलेशन करेगा, डैमेज हो जाएगा। एन ओ टू जो है वो भी बहुत डैमेज करता है, जहरीला है। एस ओ टू भी जहरीला है, सी एच फोर जहरीला नहीं है, ये ज़्यादा होता है तो इन इनफ्लेमेबल गैस के लिए, इनफ्लेमेबल गैस होता है इसलिए विस्फोट कर देता है, प्लस ऑक्सीजन का कमी करता है, इसे सफोकेशन होता है। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, permissible limit of CO gas as per C M R 2017, ये आपको पता होना चाहिए। परमिसिबल लिमिट जो सीओ गैस का होता है वो 50 पीपीएम होता है। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, M S A D six methanometer work on the principle of, M S A D six methanometer किसके सिद्धांत पे काम करता है, तो वेट स्टोन ब्रिज के सिद्धांत पे काम करता है। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, it is a graph indicate the chances of fire explosion for different composition of methane air mixture. Graham sorry Kawa diagram, अगर कावा डायग्राम आप पढ़े होंगे तो उसमें ये चीज होता है कि भाई इतना परसेंट सी एच फोर है, इतना परसेंट ऑक्सीजन है, दोनों मिलेगा तो विस्फोट होगा नहीं होगा, कोई विस्फोटक मिश्रण है वो विस्फोटक होगा कि नहीं, ये सब चीज़ों के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। तो उसका आंसर हो जाएगा option number C Kawa diagram. अगला क्वेश्चन है, find equivalent resistance for five number of roadways situated in series, resistant of roadways five. भाई साहब इतना सिंपल क्वेश्चन है, अब इसको जिसको नहीं पता होगा छोड़ के आएगा। देखो बोला गया है कि रेसिस्टेंस जो होता है ना, अगर सीरीज में है तो आपको ना बस सब रेसिस्टेंट को जोड़ना होता है, ठीक है, R three R four R five ऐसे करके जोड़ना होता है। अगर रेसिस्टेंस आपका पैरेलल में है ना, तो one by R resultant equal to होता है one by R one plus R two plus R three plus dot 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 and R one R N, ठीक है, ऐसे करके होता है। तो यहाँ पे क्या बोला है उस क्वेश्चन पे गौर करेंगे। बोला गया है इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस बताइए, चलो ठीक है। पाँच नंबर ऑफ रोडवे है, चलो ठीक है। सीरीज में है, ठीक है। Resistance of each roadway is five unit, पाँच यूनिट का एक रेसिस्टेंस है, तो आर बराबर हम आर वन करेंगे पाँच, फिर are to भी पाँच गो है ना भाई, पाँच यूनिट वाला, तो पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच बराबर पच्चीस, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नहीं पता होगा छोड़ के आएँगे, गारंटी दे रहे, पता होगा तो सॉल्व करके आएँगे। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, in an underground working area C H four and C O are normally expected to be found near. अब देखिए रेस्पेक्टिवली लिखा है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन को। पहले सी एच फोर लिखा है तो पहले सी एच फोर खोजेंगे कहाँ होता है, नियर द रूफ हो, नियर द फ्लोर होता है ना, सी एच फोर थोड़ी है ये, नियर द फ्लोर होता है ना, सी एच फोर थोड़ी है ये, नियर द फ्लोर होता है ना, सी एच फोर थोड़ी है ये, along the roadway and near the roof, near the floor, ठीक है। अलोंग द रोडवे हो सकता है सी एच फोर, चलो ये ऑप्शन सही लग रहा है। Near the floor C O two हो सकता है, बिल्कुल सही लग रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब आप कहेंगे सर यहाँ पे तो रूफ होना चाहिए ना, नियर द रूफ हो जाता। देखिए ऐसा नहीं है कि आपको एकदम एग्जैक्ट आंसर देगा, ना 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 ना, ऐसा क्वेश्चन टीसीएस हमेशा से पूछता आया है कि आपको एग्जैक्ट आंसर नहीं देगा, उसके आसपास का आंसर देगा, आपको उसमें से पिक करना है। तीन ठो गलत देगा, एक ठो थोड़ा सही देगा, आपको थोड़ा सही पिक करना है, ठीक है। तो ये चीज पे भी आपको फोकस रखना, दिमाग रखना। चलिए आते हैं अगला क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, the oxygen concentration in underground working should not exceed, should not be less than, है ना। तो अंडरग्राउंड वर्किंग में ऑक्सीजन कितना से कम नहीं होना चाहिए, उन्नीस प्रतिशत से कम नहीं होना चाहिए। उन्नीस उन्नीस यहाँ पे दो बार ऑप्शन है, कोई भी मार दे तो चल जाता। चलिए आते हैं अगला क्वेश्चन पे, जस्ट अ सेकेंड। अगला क्वेश्चन है, quantity of air to be circulated in underground working where डेढ़ सौ worker are employed L R के से डेली प्रोडक्शन पाँच सौ बी। भाई ऐसा क्वेश्चन बहुत बार पूछा है यार, बहुत बार पूछा है, ठीक है। स्टैंडर्ड ऑफ वेंटिलेशन अगर आप पढ़ेंगे तो बोला गया है प्रति पर्सन छः मीटर क्यूब पर मिनट हवा जाना चाहिए, या अगर प्रोडक्शन पे बात करेंगे तो अढ़ाई मीटर, अढ़ाई टन पर, पर, पर पर्सन पर मिनट आपको हवा जाना चाहिए, ये बोला गया है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, हम दोनों का हिसाब निकाल लेंगे, है ना, दोनों का हिसाब निकाल लेंगे, मतलब जो भी दिया हुआ है, लार्गे शिफ्ट में डेढ़ सौ वर्कर दिया हुआ है ना, तो एक बार इसका हिसाब करेंगे छः सौ इंटू करके, एक बार हम पाँच सौ का हिसाब करेंगे छः सौ इंटू करके, जो ज़्यादा होगा उतना हम हवा भेजेंगे, ठीक है। तो इसका अगर आप कैलकुलेट कीजिएगा तो भाई ये डाटा बहुत बार पूछा हुआ, सेम टू सेम डाटा रहता है, तो बारह सौ पचास मीटर की प्रति मिनट इसका सही आंसर हो जाएगा। बाकी आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, डाटा चेंज भी कर सकता है। अगला क्वेश्चन है, if CO by O two deficiency ratio in mines is दो परसेंट it indicate. बोला गया है कि ग्राहम्स रेशियो, इसको क्या बोलते हैं, CO by O two deficiency ratio अगर दो परसेंट है तो ये क्या बताता है, ग्राहम्स रेशियो, ग्राहम्स इंडेक्स दोनों बोलिए, तो ये बताता है बेसिकली आपका दो परसेंट है ना, तो ये एक परसेंट मतलब होता है एक्टिव फायर है, दो परसेंट मतलब होता है एडवांस स्टेज में, ठीक है, एडवांस स्टेज में, ठीक, एक परसेंट बराबर होता है एग्जिस्टेंस है स्पॉन्टेनियस हीटिंग का, दो परसेंट होता है एडवांस स्टेज पे है, तीसरा में है आग लग गया, ठीक है। चलिए तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे।
अगला क्वेश्चन है जियोथर्मिक ग्रेडियंट क्या होता है? जैसे जैसे जमीन के नीचे जाते हैं टेम्परेचर बढ़ते जाता है। झरिया में 38 मीटर डेप्थ तक, बेसिकली 38 मीटर डेप्थ तक जो टेम्परेचर होता है वो सेम सेम होता है। उसके बाद फिर हर जगह पे अलग अलग जगह पे अलग अलग टेम्परेचर होता है। कहीं पे 15 मीटर पे बढ़ जाता है एक डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर, कहीं पे आपका 75 मीटर बढ़ता है, कहीं 38 मीटर बढ़ता है, सब जगह पे अलग अलग है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जियोथर्मिक ग्रेडियंट क्या पूछा है, increase in temperature with depth, increase in temperature pressure with depth, decrease in, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अगला क्वेश्चन आते हैं, which of the following instrument is used to measure cooling power of the air. Cooling power कौन नापता है? तो कूलिंग पावर नापता है कांटा थर्मोमीटर। इंस्ट्रूमेंट के बारे में अच्छे से पढ़ लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, which one of the following is used as a reviving apparatus in underground mines. Underground mines में रिवाइविंग अपरेटस के रूप में इनमें से किसका इस्तेमाल किया जाता है? ड्रैगर बीजीआर 174 नहीं, ये नहीं है। पुल मोटर इसका सही आंसर हो जाएगा। आपको इंस्ट्रूमेंट के बारे में बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन पे आता है, inless rock haulage is situated in. Inless rock haulage इनमें से किन में सिचुएट होता है? इनलेस रॉक हॉलेज के लिए हमको एकदम माइल्ड ग्रेडियंट चाहिए, बहुत ज़्यादा हमको ग्रेडियंट नहीं चाहिए, है ना। तो इसको हम लोग बोलते हैं फ्लैट ग्रेडियंट। स्टीप ग्राउंड मतलब one in twelve, one in twelve से कम ग्रेडियंट रहेगा तो उस कंडीशन में हम लोग इनलेस चलाएंगे, वन इन ट्वेल्व से ज़्यादा रहेगा उस कंडीशन में डायरेक्ट हॉलेज चलाएंगे। और बाकी मेन एंड टेल और ये ग्रेविटी अलग अलग जगह पे चलाएंगे। ग्रेविटी चलाते हैं पहाड़ी इलाका में, मेन एंड टेल चलाते हैं जब ज़्यादा पावर का जरूरत होता है। तो अगला क्वेश्चन पे आते हैं, the minimum gradient for gravity haulage. Minimum gravity haulage अगर आपको चलाना है तो मिनिमम ग्रेडियंट कितना होना चाहिए? तो इसका होता है one in fourteen, one in fourteen gradient होना चाहिए अगर आपको ग्रेविटी हॉलेज चलाना है। तो अगला क्वेश्चन पे आते हैं, Clifton pulley is used in. Clifton pulley इनमें से किस जगह पे इस्तेमाल किया जाता है? तो क्लिफ्टन पुली जो है इनलेस रॉक हॉलेज में इस्तेमाल किया जाता है। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, function of pull cord in belt conveyor system. पचास बार पूछ चुका है, बार बार यही क्वेश्चन। बेल्ट कन्वेयर में पुल कोड स्विच क्या होता है सर? तो बेल्ट कन्वेयर में पुल कोड स्विच होता है <clears throat> cleaning device, safety stopping device, material discharging of the side belt और सेफ्टी स्टॉपिंग डिवाइस। जैसे ट्रेन में होते हैं, अगर कोई <clears throat> दुर्घटना ऐसा हो गया तो फटाक से आप चैन खींचते हैं, ट्रेन रुक जाता है। पुल कोड स्विच मेरा बेल्ट कन्वेयर चल रहा है चल रहा है, कुछ ऐसा दिखा हमको तो हम सेफ्टी स्टॉपिंग डिवाइस एक तरह से है, उसको अगर खींचेंगे तो गाड़ी ऑटोमेटिक रुक जाएगा, बेल्ट कन्वेयर ऑटोमेटिक रुक जाएगा। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, the primary purpose of cut hole for blasting in an underground river is. Primary purpose क्या होगा अगर नहीं समझ में आ रहा, चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं, ऑप्शन पढ़ते हैं। प्रोवाइड एडिशनल फ्री फेस हो सकता है, have a smooth surface after blasting नहीं, ये तो ट्रिमर का काम है सर। प्रिवेंट ओवर ब्रेकेज इसका मतलब ही नहीं है, रिड्यूस नॉइज इसका दूर दूर तक कोई संबंध नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि प्रोवाइड एडिशनल फ्री फेस। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, in the air and mineral flow is in the same direction the ventilation is known as. अगर मिनरल और एयर दोनों एक ही डायरेक्शन में जा रहा है बेल्ट कन्वेयर में तो उसको हम लोग होमोट्रोपल बोलते हैं, उल्टा जाता है तो एंटीट्रोपल बोलते हैं। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, if the risk score is अढ़ाई सौ then select its category. देखिए रिस्क स्कोर के हिसाब से जो तीन कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है, low risk, high risk, medium risk. ठीक है, बीस से कम होता है उसको लो बोलते हैं, दो सौ से बीस से दो सौ होता है उसको मीडियम बोलते हैं, और दो सौ से ऊपर होता है उसको हम लोग हाई रिस्क बोलते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, high risk हो जाएगा इसका सही आंसर। आते हैं अगला क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है द परसेंटेज ऑफ इफेक्टिवनेस। देखिए ये जनरल सेफ्टी का क्वेश्चन है, मैंने वीडियो बनाकर डाला है अपने बेसिकली पर्टिकुलर एप्लीकेशन में। एप्लीकेशन में सब जितना मैं पढ़ा रहा हूँ ना, सब का सब एक एक टॉपिक को मैं डिटेल में क्लियर किया हूँ, एक टॉपिक नहीं छोड़ा भाई साहब। ये तो बहुत कम है, इससे बहुत ज़्यादा मैं कोशिश किया हूँ पढ़ाने का, ठीक है। महामैराथन वीडियो, छः छः घंटा का वीडियो, चार चार घंटा का वीडियो, तीन तीन घंटा का वीडियो, क्या कि क्या है ना कि हम अगर घुसते हैं तो फिर पगला जाते हैं पढ़ाने में, फिर हमको याद नहीं रहता टाइम वाइम का, फिर लड़का लोग बोलता है सर छोड़ दीजिए रहने दीजिए, छोड़ दीजिए रहने दीजिए, तो फिर हमको छोड़ना पड़ता है क्योंकि छः घंटा हमको लगता है कि कैपेसिटी थोड़ा ओवर हो जाता है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। The percentage of effectiveness in elimination control method for risk control, बोला गया है इफेक्टिवनेस कितना परसेंट होगा एलिमिनेशन कंट्रोल मेथड का। एलिमिनेशन कंट्रोल मेथड का जो इफेक्टिवनेस होता है वो बेसिकली सौ परसेंट होता है, ठीक है। सब्स्टिट्यूशन का होता है पचहत्तर परसेंट, है ना। अलग अलग मेथड का अलग अलग परसेंटेज है। अगला क्वेश्चन है that is caused by loss of large amount of fluid from the body. देखिए ये ऑक्यूपेशनल डिजीज में से एक है जो हीट के कारण होता है, ठीक है। तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा हीट एग्जॉशन। अलग अलग टाइप का होता है, इसको मैंने डिटेल में पढ़ा अपनी क्लासेस में। अगला क्वेश्चन है safe for safe and systematic extraction of pillar by open cast method, the mine shall be divided into four zones. Safe zone is demarcated. भाई साहब जनरल सेफ्टी का क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन आजकल पूछे जाते हैं तो आपको पढ़ के जाना पड़ेगा। अगर आप नहीं पढ़ेंगे, आपके सिलेबस का एक हिस्सा है, हो सकता है कि आप नहीं पढ़ के जाएं तो ऐसा क्वेश्चन पूछ दे। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, green flag. Green flag लगाते हैं जहां पे हमको पिलर का एक्सट्रैक्शन करना होता है तो, ठीक है। चलिए आते हैं अगला क्वेश्चन पे। अगला question is temperature of the blast hole exceed. अगर टेम्परेचर ब्लास्ट होल का इससे ज्यादा हो जाता है तो उस कंडीशन में होल को हम लोग चार्ज नहीं करेंगे, तो अस्सी डिग्री ज्यादा हो जाता है, पायरोमीटर से नापते हैं, उसके बाद हम लोग चार्ज नहीं करते। अगला क्वेश्चन है the most violent explosion occur when dash percentage of fire damp. GT निकालें ईमानदारी से तो इस क्वेश्चन आपका आंसर आपको पता होगा, है ना। नाइन पॉइंट फोर परसेंट जब गैस रहता है तो बेस्ट मिक्सचर बनता है, इसलिए बेस्ट एक्सप्लोसिव होता है। सबसे ज़्यादा सबसे वायलेंट एक्सप्लोजन होता है फायर डैम पर nine point four percent C H four रहने पर। आते हैं अगला क्वेश्चन पे, what is the maximum permissible voltage of remote control circuit. अगर रिमोट कंट्रोल सर्किट आप ऑपरेट कर रहे हैं तो मैक्सिमम परमिसिबल वोल्टेज कितना होता है, थर्टी वोल्ट। यही वाला अगर सेम आपको सी ई आर खाली यहाँ पे लिख देता है, यहाँ पे लिख देता है कि according to central electricity authority regulation दो हज़ार दस, तो यहाँ पे आपका जो आंसर होता है वो ये ना हो करके चौबीस वोल्ट हो जाता है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। सेम चीज़ अगर इंट्रिंसिकली सेफ पूछ देता है, इंट्रिंसिकली सेफ, ठीक है, इंट्रिंसिकली सेफ पूछ देता तो सेम चीज यहाँ पे चौबीस वोल्ट हो जाता है, ठीक है। चूंकि कोल माइंस में क्या होता है, बहुत दूर दराज का इलाका होता है, इसलिए हाई वोल्टेज देना जरूरी पड़ता है, इसलिए उसको मेंटेन करना जरूरी होता है, इसलिए सीएमआर में छूट दिया हुआ है। हालांकि सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी रेगुलेशन लिख देंगे, चौबीस चौबीस टिक मारेंगे। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है length of cable of length of cable of transportable apparatus like auxiliary fan should be should not exceed, है ना, इससे ज़्यादा लेंथ का नहीं होना चाहिए केबल जो आप इस्तेमाल करते हैं किसके लिए, ऑक्सिलरी पंखा के लिए, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा सौ मीटर, है ना, सौ मीटर इसका आंसर हो जाएगा। ये सब सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी रेगुलेशन सबका क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है eight three point three K V over line over line cross eight street, मतलब मान के चलिए कि तैंतीस सौ किलो वोल्ट का, एक सेकेंड यार, <clears throat> 3300 वोल्ट का अगर कोई लाइन पार हो रहा है किसी जगह से, तो उसके नीचे से अगर कोई गली पार हुआ है तो बताइएगा ज़मीन से, है ना, ज़मीन से पूछा है क्लियरेंस, मतलब हाँ ज़मीन से बोला गया भैया बताइए ज़मीन से कितना क्लियरेंस होना चाहिए, मतलब कितना ऊपर तार को आप लटकाएंगे, है ना, कहे कि वो तो गली है भाई, उसमें आदमी जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका 6.1, 6.1 इसका सही आंसर हो जाएगा according to central electricity authority regulation. आते हैं अगले क्वेश्चन पे। No person shall be selected for training in rescue work unless is, देखिए यहाँ एम ये आ गया आपका रेस्क्यू वाला क्वेश्चन, है ना, रेस्क्यू से क्वेश्चन आपका पूछेगा ही पूछेगा, क्योंकि आप अंडरग्राउंड माइंस में जाने वाले हैं, ऐसा ज़्यादा चांसेस है। SECL का सबसे ज़्यादा अंडरग्राउंड माइंस है। अकॉर्डिंग क्वेश्चन नंबर 63 को पढ़ते हैं, इसमें लिखा हुआ है देखिए 21 से 30 साल होता है अगर आप रेस्क्यू ट्रेंड पर्सन बनना चाहते हैं, ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो 21 से 30 साल आपको होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, person to be appointed as rescue station superintendent shall have at least dash year practical experience of below ground working in a mines. मतलब आपको रेस्क्यू स्टेशन का सुपरिटेंडेंट बनना है तो अंडरग्राउंड माइंस का कितना साल का तजुर्बा होना चाहिए, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 5 साल का तजुर्बा होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, first aid room shall be under the charge of, first aid room किसके चार्ज में होना चाहिए, तो फर्स्ट एड रूम जो होता है वो क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर के चार्ज में होना चाहिए। कहाँ गया इसका आंसर यार, हाँ क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर के चार्ज में होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, if the wet bulb temperature in underground mines is more than 30 degree centigrade, then quantity of drinking water provided per person should be at least. बाद में सर्कुलर निकाल के इसको संशोधित किया गया था, पहले 2 लीटर प्रति व्यक्ति पानी था, लेकिन बाद में ऐसा नियम बनाया गया कि अगर कहीं पे वेट बल्ब टेम्परेचर 30 डिग्री से ज़्यादा होगा तो आदमी ज़्यादा पसीना निकलेगा, ज़्यादा प्यास लगेगा, तो 3 लीटर प्रति व्यक्ति आप पानी उसको दीजिए। तो इसका आंसर हो जाएगा 3 लीटर प्रति व्यक्ति। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, workman inspector is to record of his inspection on an interlevelled bound page book, मतलब एक तो रजिस्टर होता है जिसमें वर्कमैन इंस्पेक्टर अपना जो जो जांच किया है उसको लिखता है, तो बताइएगा वो कौन सा खाता में लिखता है, तो लिखता है फॉर्म you में। अगला क्वेश्चन है, safety committee meeting should be held at least once in dash days. Safety committee बोला गया है, ठीक है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। एक तो हो गया सेफ्टी कमेटी, इसमें मेंबर कितने होते हैं, 13 होते हैं, ठीक है। एक तो हो गया आपका कमेटी, कमेटी में मेंबर कितने होते हैं, कमेटी मेंबर होते हैं 8। अगर वो बोला जाएगा बोर्ड ऑफ माइनिंग एग्जामिनेशन, ठीक है, तो बोर्ड ऑफ माइनिंग एग्जामिनेशन जो कि डीजीएमएस वाला एग्जाम एग्जाम लेने के लिए बनाता है, उसमें मेंबर होते हैं 6, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो 30 दिन में बैठता है सेफ्टी कमेटी का मीटिंग हर माइंस में। अगला क्वेश्चन है, canteen is to be provided in और in vicinity of mines premises more than dash persons are ordinary employed. Canteen हम कब बनाते हैं, जब एक तो माइंस में इतना से ज़्यादा आदमी हो जाता है तो उस कंडीशन में हमको कैंटीन बनाना पड़ता है, तो 250 से ज़्यादा आदमी हो जाता है तो हमको कैंटीन बनाना पड़ता है। अगर डाटा वाला आपका क्लियर नहीं है, ये सब में गड़बड़ होता है कि कितना आदमी पे क्या बनाना है, कितना आदमी क्या करना है, तो मेरा दो गो वीडियो है, लिख देना इसमें, वीडियो का नाम है कितने आदमी थे, कितने आदमी थे, ये है पार्ट वन। इसका दूसरा वीडियो देखिएगा कितने आदमी थे पार्ट टू। आपको थोड़ा सा फनी लगेगा ये टाइटल, लेकिन एकदम सूटेबल है। पार्ट वन पार्ट टू देख लीजिएगा, जितना डाटा है पूरा का पूरा माइंस एक्ट, माइंस रूल, जितना डाटा है, इतना आदमी उतना आदमी, इतना दिन उतना दिन, सब क्लियर हो जाएगा उसी में, उस दो वीडियो में। आपको झंझट नहीं करना, खाली लिखिएगा कितने आदमी थे बाय Black Diamond, कितने आदमी थे part two by Black Diamond, तो आपका आ जाएगा वीडियो, देख लीजिएगा। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है return of minor accident should be recorded in. तो हमारे साथ बोलिएगा, बोलिएगा आरजे क्वार्टर में रहता है, बोलिएगा आरजे क्वार्टर में रहता है। तो आरजे बोले तो R for reportable injury, reportable injury कौन सा फॉर्म में देता है, जे फॉर फॉर्म जे में। क्वार्टर मतलब क्वार्टरली दिया जाता है, तो आर मतलब रिपोर्टेबल इंजरी फॉर्म जे में क्वार्टरली दिया जाता है। दूसरे साथ बोलिए, दूसरे बार मेरे साथ बोलिएगा, इस बात ये पढ़ाने के लिए है, ठीक है, मेरे बात को माइंड नहीं करना है कोई। अगला क्वेश्चन है माइनर को दस जन बीस जन मिलके मारा, माइनर को बीस जन मिलके मारा, मिलके मारा। बीस जन का मतलब होता है झारखंडी में, जन का मतलब होता है आदमी, ठीक है, तो बीस जन मिलके मारा मतलब बीस आदमी मिलके मारा, मिलके मारा। तो अब देखिए माइनर का मतलब होता है माइनर इंजरी, को का मतलब हो गया फॉर्म के, बीस जन का मतलब हो गया बीस जन, मतलब हर साल हम लोग बीस जनवरी या उससे पहले माइनर इंजरी के लिए फॉर्म के में नोटिस भेजते हैं। ऐसे करके बेतुका बेतुका लाइन लगा लगा के याद कीजिएगा, सब याद हो जाएगा, कोई झमेला नहीं है। क्लास में हम ऐसे ही याद करवाते हैं। चलिए आते हैं अगला क्वेश्चन पे, इसका आंसर होगा माइनर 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 फॉर्म के, ठीक है। आते हैं अगला क्वेश्चन पे, warning limit of standard of noise level. देखिए ये सब स्टैंडर्ड क्वेश्चन है जो आजकल एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा 85 डेसिबल वार्निंग लिमिट होता है, ठीक है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन में, in open cast working life of safety helmet. Safety helmet का लाइफ कितना होता है, पाँच साल होता है। अंडरग्राउंड में पूछ देता है तो आप कितना बोलते हैं, तीन साल बोलते हैं। अंडरग्राउंड ओपन कास्ट कुछ नहीं पूछता, खाली पूछता भैया हेलमेट कितना दिन में देते हैं, तो वहां भी आप पाँच साल ही टिक मारते हैं, क्योंकि आपका रेगुलेशन में पाँच साल लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है what will be the minimum distance of main mechanical ventilator from the shaft और इंक्लाइंड ओपनिंग। बोला गया है कि जो मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर होगा, पंखुआ होगा, उसका शाफ्ट या ओपनिंग से कम से कम कितना दूरी होना चाहिए, तो 10 मीटर दूरी होना चाहिए, नहीं तो हवा का रिसर्कुलेशन होने लगेगा। अगला क्वेश्चन है GBA include general atmosphere. GBA का मतलब होता है जनरल बॉडी ऑफ एयर, इसमें क्या इंक्लूड होता है, तो रूफ कैविटी इंक्लूड होता है, सील ऑफ एरिया इंक्लूड नहीं होता है, बोरहोल का हवा इंक्लूड नहीं होता है, डिस्यूज्ड गैलरी इंक्लूड नहीं होता है। तो इसमें क्या इंक्लूड होता है पूछा है, ठीक है, तो रूफ कैविटी इंक्लूड होता है। अगला क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है R F factor of scale of dust plan shall be not less than. बोला गया है डस्ट प्लान का जो आर एफ होगा वो किससे कम नहीं होगा, दो हज़ार दो हज़ार इस टू वन से कम नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है free silica content in stone dust band in mine shall be shall not exceed, ठीक है, जो हम स्टोन डस्ट बैरियर लगा रहे हैं भैया, स्टोन डस्ट का जो छिड़काव कर रहे हैं माइंस में, उसमें जो सिलिका होगा वो इससे ज़्यादा एक्सीड नहीं करेगा, तो पाँच परसेंट से ज़्यादा एक्सीड नहीं करेगा। अगला क्वेश्चन है gravimetric dust sampler work on the principle of. Gravimetric dust sampler इनमें से किसके सिद्धांत पे काम करता है? तो फिल्ट्रेशन के सिद्धांत पे काम करता है। अगला क्वेश्चन है मैच ऑफ द फॉलोइंग। देखिए आजकल इस टाइप के क्वेश्चन दिए जाने लगे हैं, NCL में देखने को मिला, MCL में देखने को मिला, कुछ कुछ और भी वैकेंसीज आई उसमें ऐसे क्वेश्चन देखने को मिला। मैच ऑफ द फॉलोइंग, एक तरफ रहेगा कुछ, एक तरफ रहेगा उससे संबंधित वर्ड टर्म, आपको दोनों को मिलाना है, मिला के फिर ऑप्शन देखना, टिक मारना है। देखिए जितना हार्ड देखने में लग रहा है, जितना बड़ा देखने में लग रहा है, उतना आसान क्वेश्चन है ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। तो चलिए कंटिन्यूस माइनर का किससे संबंध है? रिलीविंग होल। अरे भाई कंटिन्यूस माइनर में रिलीविंग होल से कोई संबंध नहीं है। Cut distance, cut out distance, placing charge, ये तो कोई मतलब नहीं है भाई, प्लेसिंग चेंजिंग कोई मतलब नहीं है, ठीक है। इसके बाद आपका, आपका जस्ट सेकेंड, टेफलर सिस्टम, बिल्कुल टेफलर सिस्टम से संबंध है। वेब पिलर नहीं, वेब पिलर से संबंध नहीं है। तो चलो एक तो लिख लें पी का थ्री, ठीक है। तो पी का थ्री जिसमें जिसमें है उसको टिक मारेंगे, बाकी हटा देंगे। तो देखो पी फोर वाला इसको हटाओ, पी टू वाला इसको हटाओ, इसको हटाओ। अब बताओ कौन सा बचा? यही बचा। अभी से बात है ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। चलिए आते हैं अगला क्वेश्चन पे, है ना। बाकी आपका मेन राइडिंग सिस्टम जो है इसका संबंध होता है cut out distance place changing, है ना, क्योंकि बार बार उसको चेंज करना पड़ता है, उसमें जरूरी होता है, ठीक है। इसके बाद आपका मिसफायर, मिसफायर का रिलीविंग होल से संबंध होता है, जब मिसफायर होता है तो रिलीविंग होल आप करते हैं, ठीक है। High wall mining, high wall mining का किससे संबंध होता है? तो वेब पिलर से। जब आप high wall, high wall mining करते हैं तो आपको वेब पिलर काटना पड़ता है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। Height of bench in open cast, sorry, height of bench in OB dump shall not exceed. जो बेंच का हाइट होता है ओबी डंप का वो 30 मीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर 30 मीटर ज़्यादा होता है, टेलीस्कोपिक होता है, तो 30 मीटर का हम लोग करके मैक्सिमम 100 मीटर तक जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है ring hole blasting is used in. Ring hole blasting कहाँ इस्तेमाल करते हैं? तो रिंग होल ब्लास्टिंग हम लोग ब्लास्टिंग गैलरी पैटर्न में इस्तेमाल करते हैं, सात सात मीटर का लंबा लंबा होल करते हैं। अगला क्वेश्चन है fill form of full form of S M P. S M P का फुल फॉर्म क्या होता है? एस एम पी का फुल फॉर्म होता है सेफ्टी मैनेजमेंट प्लान, ठीक है। तो सेफ्टी मैनेजमेंट प्लान खोलेंगे, यहाँ है, टिक मार देंगे। अगला क्वेश्चन है friction winding does not include. Friction winding इनमें से क्या इंक्लूड नहीं करता है? तो इसका सही आंसर हो जाना चाहिए। चलिए देखते हैं फ्रिक्शन वाइंडिंग में से क्या इंक्लूड नहीं करता है, इसका आंसर आपको पता नहीं है, चलिए देखते हैं। टेपर गाइड नहीं, लिमिट स्विच ये तो रहता है भाई। डेकिंग, डिटैचिंग हुक, जी बिल्कुल डिटैचिंग हुक ड्रम वाइंडिंग में रहता है, फ्रिक्शन वाइंडिंग का इससे कोई संबंध नहीं है, तो option number C the correct answer. बहुत बार ऐसा होता है ना कि क्वेश्चन पढ़ने के बाद आंसर आपके दिमाग में नहीं आता, उस टाइम आप ऑप्शन को छाटिए, थोड़ा लॉजिकली छाटिए, आपका सही आंसर तक पहुंचने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। आते हैं अगले क्वेश्चन पे, मैच ऑफ द फॉलोइंग, जिससे मैंने बताया कि इस टाइप के क्वेश्चन आजकल थोड़ा ज़्यादा पूछा जाता है, तो इस टाइप के क्वेश्चन पे आपको ध्यान देना है। ड्रम वाइंडिंग, ड्रम वाइंडिंग का किससे संबंध है? तो ड्रम वाइंडिंग का किससे संबंध है? चलिए देखते हैं। टेपर गाइड तो नहीं भाई, टेपर गाइड तो अभी हमने बताया उससे संबंधित। डिटैचिंग, बिल्कुल डिटैचिंग से संबंधित, यानी पी का हो जाएगा टू, तो पी का टू किसमें किसमें है? इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, ये दोनों में है। चलो ठीक है, ये दोनों में बहुत अच्छी बात है। आगे बढ़ते हैं।
फ्रिक्शन वाइंडिंग, फ्रिक्शन वाइंडिंग का टेपर से संबंधित है, यानी क्यू का वन, पी का टू, क्यू का वन, पी का टू, अरे भाई दोनों में, अच्छा चलो कोई नहीं, खेल जाएंगे आगे, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। इंक्लाइंड हॉलेज, इंक्लाइंड हॉलेज में क्या होता है, राइडर होता है कि बैकेज, बैकेज होता है, बिल्कुल सही। तो आर का चार, आर का चार किसमें है भाई, इसमें है, तो ऑब्वियस बात है एस का थ्री हो जाएगा, यानी वाइंडिंग एंड सिंकिंग शाफ्ट का राइडर संबंध। Option number D is the correct answer, ठीक है। चलिए थोड़ा सा घुमाया था क्वेश्चन, है ना। चलिए आते हैं अगले question. Factor of safety for winding rope should not exceed. Factor of safety क्या होगा वाइंडिंग रोप का, दस या दस से ज़्यादा, दस से कम नहीं होना चाहिए। Caps are used in, caps कहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है, तो कैप्स ड्रम वाइंडिंग में इस्तेमाल किया जाता है। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। Construction of guide rod shall be, construction of guide rod rope मतलब गाइड रॉप का जब कंस्ट्रक्शन करते हैं तो उसमें क्या होना चाहिए, ठीक है। सिक्स ओवर वन होना चाहिए, हाफ लॉक्ड कॉइल होना चाहिए, बोथ होना चाहिए, नन होना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा बोथ, दोनों होना चाहिए, ठीक है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। What is the life of, what is the life of cage suspension gear. Cage suspension gear का लाइफ कितना होना है सबको पता है, छह साल होता है। अगला क्वेश्चन है rope used in drum winding है, जो कौन सा रास्ता इस्तेमाल होगा ड्रम बाइंडिंग में, तो जिसका सही आंसर हो जाएगा Lang's lay rope, ordinary lay rope, full lay rope और हाफ ले रॉप। तो इसका आंसर हो जाएगा लैंग्स ले रॉप। वाइंडिंग वाला चैप्टर जब हम पढ़ाए थे बहुत डिटेल में इसको बताए, एमटी तो पूरा चटवा दिए हैं सर हम वाइंडिंग वाइंडिंग हॉलेज वॉलेज, ठीक है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। As per C M R 2017 duty and responsibility of manager is given है। ड्यूटी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको पता है तियालीस में दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है upper age limit for acting as manager of और official age. Upper age limit पूछा गया है सर, तो देखिए कभी भी जब मैक्सिमम या अपर ऐसा शब्द का इस्तेमाल करें तो आपको सत्तर साल तक जाना है। मतलब देखिए जनरल एज ऑफ रिटायरमेंट तो साठ है, ठीक, लेकिन एक साल के अंदर अगर मेडिकल आप देते जाते हैं तो ऐसा करते हुए आप सत्तर साल तक जा सकते हैं। ये सिर्फ सीएमआर में होता है, कोल माइंस में होता है, लेकिन मेटल माइंस में ऐसा नियम नहीं है। मेटल माइंस में साठ मतलब साठ, खत्म बात। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है what shall be minimum age of a person to be appointed as competent person. Competent person के तौर पे अपॉइंट होने के लिए मिनिमम एज कितना होना चाहिए सर, तो आपको पता है बीस साल होना चाहिए। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन में। जैसे सिंपल क्वेश्चन भी देगा, हार्ड क्वेश्चन भी देगा, मिला हुआ क्वेश्चन देगा, ठीक है। चलिए लास्ट में बात करते हैं, पहले इसको खत्म कर दीजिए, कुछ बात करना है, रुक जाइएगा थोड़ा, पाँच मिनट अगर सुझाव दे देंगे हो सकता है आपके काम आ जाए। अगला क्वेश्चन है an underground mines has average monthly output of एक हज़ार ton, manager minimum qualification shall be. बोला गया भैया कि अंडरग्राउंड माइंस में एक तो ऐसा है कि हज़ार टन है, तो मैनेजर का मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए अगर हज़ार टन है ना, समझिएगा पच्चीस सौ टन से कम होता है ना, तो मैनेजर अब फर्स्ट क्लास रहे सेकंड क्लास रहे, दोनों में से कोई भी चल जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट क्लास हो चाहे सेकंड क्लास हो, मिनिमम क्वालिफिकेशन बोला है ना। देखिए ऐसा ऑप्शन देखिए आपको कंफ्यूज करेगा, फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास दे देगा, फर्स्ट सेकंड क्लास के साथ पाँच साल एक्सपीरियंस, दो साल एक्सपीरियंस, देखिए बताते हैं, ऐसा कुछ मैटर ही नहीं करता एक्सपीरियंस, ठीक है। डीजीएमएस का नियम के हिसाब से आपको सेकंड क्लास सर्टिफिकेट चाहिए बस। तो यहाँ मिनिमम बोला है तो मिनिमम देखना है और मार देना है। ऐसे क्वेश्चन में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। एज पर सीएमआर 2017, सीएमआर 2017 में notice of opening of a mine shall be submitted to, notice of opening Shall be submitted to, कौन सा सब फॉर्म में दिया जाता है, फॉर्म वन ए में दिया जाता है, नोटिस ऑफ ओपनिंग सीएमआर के हिसाब से। ठीक, अगला क्वेश्चन पे आते हैं, स्केल ऑफ कंसीक्वेंसेस इज पाँच। देखो भाई जनरल सेफ्टी में तो हम बहुत बार पढ़ा है अपनी क्लासेस में, कॉन्सिक्वेंसेस का स्केल पाँच दिया है, एक्सपोजर का दस दिया है, प्रोबेबिलिटी का दस दिया है, बताया रिस्क स्कोर क्या होगा। जिसको नहीं पता छोड़ के आएगा, अरे भाई रिस्क स्कोर बराबर फॉर्मूला होता है consequences, consequences into exposure into exposure into आपका प्रोबेबिलिटी। तो कुछ करना नहीं है, जो दिया इसको इंटू करना है, पाँच इंटू दस इंटू दस, दस पचे पचास इंटू पाँच, पाँच सौ, और मैक्सिमम रिस्क स्कोर कितना पा-, होता है पाँच सौ, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पाँच सौ। चलिए आते हैं अगला क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है water gas explosion occurred in open cast mines, name of the mines. एक ओपन कास्ट माइंस था जिसमें वाटर गैस एक्सप्लोजन हुआ था, इसका नाम है जगन्नाथ ओपन कास्ट माइंस। अगला क्वेश्चन है permissible limit of nitrogen dioxide, nitrogen dioxide का परमिसिबल लिमिट कितना है भाई, तो रम-, पाँच पीपीएम होगा, यहाँ पाँच पीपीएम होगा नाइट्रोजन गैस का परमिसिबल लिमिट। कोई किताब में सात पीपीएम भी दिया हुआ है, लेकिन पाँच पीपीएम आपका सर्कुलर में इस्तेमाल किया है, इसलिए आपको पाँच पीपीएम लेके चलना। अगला क्वेश्चन है in a degree two UG mines method methane is said to have been detected is methane detector source. मतलब बोला गया है कि टू डिग्री का माइंस है, ठीक, वहां पे आप कब बोलेंगे कि मीथेन गैस मिला है, तो हम तब बोलेंगे जब जीरो पॉइंट पाँच परसेंट से ज़्यादा कोई डिटेक्टर में दिखा रहा है, जैसे एमएसए का जो डी सिक्स वाला मिथेनोमीटर आता है उसमें देख रहे हैं जीरो पॉइंट पाँच परसेंट या उससे ज़्यादा दिखा रहा है, तो हम समझ जाएंगे कि नहीं गैस मिला है, गैस मिला है, ऐसा माना जाएगा। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन बोला गया if the if five heading of a district is plan to be extend, extended then the number of faces shall be, ठीक है, है ना। तो अगर बोला गया है कि पांच अगर डिस्ट्रिक्ट है, है ना, पांच डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है ना, तो बताइएगा कि नंबर ऑफ हेडिंग कितना होगा। इसका फॉर्मूला मुझे दिमाग में नहीं आ रहा, बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है यार, है ना, क्लास में बताया हूँ, अभी दिमाग में नहीं आ रहा है। N into N minus one शायद है ऐसे, ठीक है, N into N minus one ऐसे कुछ फॉर्मूला है, ठीक है। चलिए शायद यही है पाँच और इधर आ जाएगा चार, पच्चीस बीस, नहीं ये नहीं है, कुछ और फॉर्मूला है, मुझे ध्यान नहीं आ रहा है, ठीक है। छोटा छोटा चीज़ कभी कभी भूल जाते हैं यार इसका। चलिए ठीक है, नाइन होना चाहिए इसका सही आंसर मेरे हिसाब से, जिस फॉर्मूला को मैं दिमाग में रखा हूँ, अगर बता नहीं रहा हूँ क्योंकि मुझे लग रहा है वो गलती है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। In hydraulics and stowing arrangement, hydraulics and stowing arrangement में जो एच बाई एल रेशियो होता है, एच बाई एल रेशियो क्या होता है, एच मतलब हाइट, जहां तक बंकर का हाइट होता है और जहां से हम लोग पाइप जोड़ते हैं उसको एल बोलते हैं, तो वो जो रेशियो होता है वो कितना होता है, तो वो रेशियो होता है आपका वन इज टू सेवन, ठीक है। Last question of the video, if we adopt extraction of coal and caving method then we planned To extract coal beneath a multi layer building then बोला गया है सेफ़ कवर। सेफ़ कवर के बारे में एम में दिया हुआ है। सेफ़ कवर क्या होता है? एक कवर है, मतलब कि अगर मान के चलिए आप बोर्ड एंड पिलर मेथड से माइनिंग करना चाहते हैं या केविंग करना चाहते हैं और ऊपर में कहीं पे बिल्डिंग है तो उसके बीच में कम से कम इतना मोटा कवर सेफ़ कवर होना चाहिए, सेफ़ कवर होना चाहिए। तो यहाँ पे मोटा बिल्डिंग बोला गया है मल्टी लेवल, तो यहाँ पे सिक्सटी टी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए पहले हम लोग टेस्ट को सबमिट करते हैं, क्योंकि दो चार क्वेश्चन हम शायद छोड़े थे, एक दो क्वेश्चन आप लोग के लिए, है ना। तो सबमिट करके देखते हैं कितना अटेम्प्ट किए हैं। जस्ट अ सेकंड, जैसे हम लोग इसको सबमिट करते हैं, ठीक है, बोला गया 98 अटेम्प्ट किए हैं, दो क्वेश्चन लोग आपके लिए छोड़े थे। चलिए सबमिट मारते हैं 98 में, कुछ इधर उधर अगर हो गया होगा तो हो गया होगा, बाकी कौन सा यार। चलिए टेस्ट सबमिट कर दिए, फिर अपना टेस्ट 98 हम लोग मारे थे, 96 सही हुआ है, दो क्वेश्चन कहीं इधर उधर हम कर दिए हैं, मतलब टिक करने में या स्लाइड करने में थोड़ा सा इधर उधर हो गया होगा, ठीक है। इसके बाद व्यू रिजल्ट में जाके हम क्लिक करके देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे व्यू रिजल्ट और आंसर की में देख सकते हैं, है ना, कौन सा सही है कौन सा गलत है, तो ऑलमोस्ट सब सही है, ठीक है। दो क्वेश्चन मेरा हमको लगता है टिक मारने में इधर उधर हो गया होगा, ठीक है, हम बताएँ कुछ और होंगे। देखिए इसमें इसमें मैंने गलती किया, गलती क्या किया मैंने इसमें बताया सही था, ठीक है। अगर आप वीडियो को फिर से पाउज करके प्ले करके पहले जाके देखेंगे तो इसमें मैंने बताया ठीक था, इसमें गलती मैंने कर दिया होगा टिक मारने में, कि वो बताया होगा कुछ और टिक मार दिया होगा कुछ, ठीक है। चलिए, है ना, इसका नाइट्रोग्लिसरीन वाला आंसर नहीं होगा, ये वाला होगा, है ना। मैंने बताया था ammonium nitrate, water, hollow microbial, जबकि मार दिया टिक इसको, ठीक है, मारा नहीं होगा, स्लाइड करते करते जब स्क्रॉल कर रहे हैं स्क्रीन को तो उसमें कुछ ऐसा गड़बड़ हो गया होगा। तो चलिए अब कुछ सुझाव के बारे में हम बात कर लेते हैं, ठीक है, कोई सुझाव के बारे में आपसे हम बात कर लेते हैं, ठीक है। चलिए जस्ट ए सेकेंड, देखो ऐसा है भाई कि आपके पास अभी टाइम है बहुत कम, ठीक है, तो मेरा बात मानिए और आप एक काम कीजिए, आप जितना भी हो सकता है ना उतना टेस्ट दीजिए। टेस्ट कैसे देंगे मैं बताता हूँ। एक तो तरीका आपके पास ये है कि आप मेरा टेस्ट सीरीज ले सकते हैं, वो अलग बात है, आपको मन है लेना है नहीं लेना है। दूसरा तरीका मैं आपको बताता हूँ। दूसरा तरीका ये है कि सबसे पहले जो जो चैप्टर आप पढ़ें उसको रिवीजन कीजिए, ठीक है, और हर दिन कम से कम एक ठो मॉक टेस्ट बनाइए। बहुत सारे किताब है जिसमें मॉक टेस्ट दिया हुआ है, बहुत सारे पुराने राइटर्स हैं, आज के राइटर्स हैं, बहुत सारे किताब मार्केट में पड़े हुए हैं, बहुत सारे किताब होंगे, उनमें से मैं मॉक टेस्ट देने का कोशिश कीजिए। अगर किताब नहीं है पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए कहीं से और मॉक टेस्ट दीजिए, सॉल्व कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जितना ज़्यादा सॉल्व करेंगे ना आपका दिमाग उतना खुलेगा, ठीक है। रिवीजन तो आप कीजिए ही, जो पढ़े हैं उसको रिवीजन कीजिए, नया टॉपिक को, छोटा छोटा टॉपिक है तो कवर कीजिए, बड़ा कुछ छूटा हुआ है तो उसको छोड़ दीजिए, अब उससे होने वाला नहीं है। मॉक टेस्ट जितना हो सकता है उतना दीजिए, चाहे आप किताब से दीजिए, चाहे मेरा टेस्ट सीरीज से दीजिए, चाहे किसी भी तरीके से दीजिए। कोशिश कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करने का और ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करने का। सब काम छोड़िए, चार पाँच दिन आराम से घर पे बैठिए और यही कीजिए, ठीक है। चलिए उसके बाद अगर आप टेस्ट सीरीज लेना चाहते हो या कोर्स लेना चाहते हैं, ठीक है, क्योंकि टेस्ट सीरीज में आप जब टेस्ट देंगे तो आपको डाउट होगा, डाउट होगा तो फिर आप कहाँ जाएंगे उस टाइम, तो उस टाइम आपको दिक्कत होगा। इसीलिए डायरेक्टली आप अगर चाहें तो मेरा टेस्ट सीरीज ले सकते हैं। क्या करना उसके लिए मैं बताता हूँ, ठीक, जस्ट अ सेकेंड। थोड़ा सा लंबा वीडियो हो गया आज का, मैं मानता हूँ, लेकिन ये आपके लिए ज़रूरी था यार। अभी देखिए जो क्वेश्चन का मैं पैटर्न डिस्कस किया हूँ एक से लेकर के सौ तक, ये पूरा का पूरा SECL पे बेस्ड है और टीसीएस के एनालिसिस करने के बाद बनाया हूँ। इस टाइप के क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगे। एकदम मैं गारंटी नहीं दे रहा हूँ कि यही क्वेश्चन पूछेगा, लेकिन उसी टाइप का क्वेश्चन पूछेगा। हो सकता है डाटा चेंज हो, हो सकता है कॉन्सेप्ट वही हो, उससे रिलेटेड दूसरा कोई क्वेश्चन पूछ दे, लेकिन कॉन्सेप्ट वही हो, टॉपिक वही हो। तो ऐसे क्वेश्चन ही जनरली एग्जाम में पूछे जाएंगे, इस चीज़ का मैं तो गारंटी ले सकता हूँ। लेकिन एकदम पूरा पूरी अलग होगा तो भाई टीसीएस है, कर सकता है। अब अगर आप मेरा टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं, आपके पास दस दिन टाइम है, गिन के नौ दिन टाइम है, आप ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट दीजिए। प्लस आपको जब डाउट हो तो उस टॉपिक पे जाके देखिए, इसमें पूरा का पूरा वीडियो लेक्चर पड़ा हुआ है, ठीक है। वीडियो लेक्चर आपका ये है पूरा पूरी पड़ा हुआ है, E M T volume one two three, mines act, mines rule, mineral distribution of India, statutory certificate है ना, coal mine pit head bath rule, rescue rule, C A R, सब कुछ तो पड़ा हुआ है। अगर आप क्लासेस करना चाहते हैं छः महीने का तो आप छः महीने का ले सकते हैं। अगर SECL के लिए ले रहे हैं तो सुनिए, एक ऑफर है आपके लिए, ठीक है, क्योंकि मैं चाहता हूं कि आपका ज़्यादा से ज़्यादा भला हो, एग्जामिनेशन में आप ज़्यादा अच्छे से प्रिपेयर करके जाएं, ठीक है। इसके लिए मैं लास्ट टाइम ऑफर आपको दे रहा हूँ। लास्ट टाइम ऑफर ये है कि फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपका फ़ी है, आपको टेस्ट सीरीज तो मिलेगा ही, साथ ही साथ पूरा का पूरा कोर्स, इसमें आप ऐप में जुड़ सकते हैं, ऐप का आपको एक्सेस मिल जाएगा, और जो एक्सेस होगा ये वन मंथ का एक्सेस मैं दे रहा हूँ, ठीक है। आज से एक मंथ का आपको एक्सेस दे रहा हूँ, एक मंथ तक आप ले सकते हैं, ये पाँच सौ रुपया में सब कुछ ले सकते हैं, पूरा ए टू जेड पोर्शन आपको मिल सकता है। इसके लिए आपको करना ये है, मेरे WhatsApp number six two zero zero six seven zero one double five पे आपको मुझे मैसेज करना है व्हाट्सअप पे। और दूसरा, अगर आप बारह सौ रुपया वाला लेना चाहते हैं, ठीक है, यानी कि सिक्स मंथ वैलिडिटी वाला लेना चाहते हैं, फुल कोर्स आराम से धीरे धीरे खत्म करेंगे, ऐसा अगर आप करना चाहते हैं या आगे एग्जाम और भी बचा उसके लिए लेना चाहते हैं, तो फिर सिक्स मंथ का वैलिडिटी रहेगा, बारह सौ रुपया फी है। व्हाट्सअप नंबर सेम है six two zero zero six seven zero one double five, यही व्हाट्सअप नंबर पे आप मैसेज कीजिएगा। लास्ट ऑफर है, अगर टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं SECL के लिए तो टेस्ट सीरीज के साथ साथ वीडियो लेक्चर सब कुछ मिलेगा, बस एक महीना का एक्सेस रहेगा। आपको मैसेज करना है SECL के लिए चाहिए, और अगर Coal India के लिए चाहिए तो आपको मैसेज करना है Coal India के लिए चाहिए, बारह सौ रुपये वाला, ठीक है। तो व्हाट्सअप पे मैसेज कीजिएगा, लास्ट ऑफर में जोड़ रहा हूँ आपको, ठीक है। थ्री मैं पोर्टल ओपन किया हूँ, कुछ बच्चों को के लिए फिर से सीट बनाया हूँ, तो अगर आप लेना चाहते हैं तो व्हाट्सअप पे मैसेज कीजिएगा। मिलते हैं अगले किसी और टॉपिक में, तब तक के लिए keep watching, keep supporting, till then, जय हिंद।